जी हां इस बार अनन्या बन कर नहीं बलके एक बुरा खुआप बन कर आई है अबनी दैयाıyıती के सामने आपको बता दें कि दैयावनती महता को हो गया है शक कि अबनी आज भी जिन्दा है उस बुलट शौट ने अबनी की कहानी को खत में नहीं किया था वो लगातार दया के बरबाद होने का इंतजार कर रही थी और नए नए प्लांस को एक्जिक्यूट कर रही थी जिनके चलते आज वो कभी भी दया को बरबाद कर सकती है खेरे सच के बाद दया काफी जादा डर गई है और अब उसमें शुरू कर दी है अवनी की खोज वो कैसे भी करकर अवनी का पता लगाना चाहती है कहीं से भी और किसी भी क्लियू के जरीए वो बस अवनी तक पहुंचना चाहती है आपको बदा दें कि आने वाले टाइम में अवनी को लेकर शुरू हुई दया की ये खोज उसे अनन्या के सच तक ले जाएगी क्योंकि दया की दो ही मकसद हैं एक तो अनन्या को पहचानना और दूसरा अवनी को जूनना लेकिन वो अभी नहीं जानती कि दोनों ही एक हैं और अगर एक गुत्थी भी सुलजती है तो वो दूसरी गुत्थी तक खुद बगुत पहुँच जाएगी देखना काफी दिल्चस्त रहने वाला है कि ये कंफ्यूजन वाला ड्रामा दर्शकों को कितना मनोरंजन दे पाएगा सब्सक्राइब करें टॉप न्यूज जस्ट फो यू और जोर जाए हमारे साथ इस तरह की तमाम धमाकेदार खबरों के लिए TOP NEWS की रिपोर्ट